लापरवाही किसी की और लुटिया डुबो दी किसी और की। मार्च में मुसीबतें मुँह बाहें खड़ी हुई हैं और अप्रैल तेल निकालने के लिए खड़ा हुआ है। दुश्वारियों के इसी दलदल में फंसे हैं पेंशनर्स। क्लोजिंग ईयर में अचानक पेंशन रोक दी गई, इसके पीछे दलील दी गई है उनकी टैक्स अदायगी। अब आपको जरा यह समझाते हैं कि ये दिक्कतें कैसे आई हैं। दरअसल जिले के जितने भी पेंशनर्स होते हैं, अगर वो टैक्सेबल हैं तो उसका एक पार्ट हर महीने उनकी पेंशन से कटकर उनके अकाउंट में जाना चाहिए, लेकिन ट्रेजरी ऑफिस की लापरवाही से वो कट नहीं पाता और जब साल खत्म हो जाता है, टैक्स काटने के लिए पेंशनर्स की पेंशन रोक दी जाती है और अगर टैक्सेबल इनकम ज्यादा होती है तो उनसे पैसे की रिकवरी कराई जाती है। मगर सवाल यह कि हर महीने पेंशन से टैक्स का पार्ट क्यों नहीं काटा जाता, जबकि यह जिम्मेदारी तो ट्रेजरी अधिकारी की होती है, मगर उनकी लापरवाही का खामियाजा पेंशनर्स को भुगतना पड़ता है। मार्च का महीना दफ्तरों के हिसाब से गुजर चुका है, पेंशनर्स परेशान हैं। अब इस समस्या पर जिम्मेदार अधिकारी के आश्वासन देने सुनवाते हैं आपको।
सर, सीनियर्स ऑफिसर से मेरी वार्ता हुई है। कई सीनियर्स आईएएस ऑफिसर्स हैं, आईएफएस हैं, जुडिशरी के भी अधिकारी हैं। मैंने उनसे रिक्वेस्ट किया है, इस बार खुद ही मैंने बात की है। जब उनकी पेंशन रुक गई तो मैंने उनसे कहा कि सर, मैं इस मंथ मतलब फाइनेंशियल ईयर में मैं ये करूँगा कि टोटल डिवाइड कर दूँगा, जितना भी आपका टीडीएस आ रहा है उसको 12 मंथ्स डिवाइड करके, और रेगुलरली अप्रैल से ही हम टीडीएस काटना शुरू कर देंगे ताकि भविष्य में कोई इस तरीके की प्रॉब्लम ना हो। मैंने यहाँ पर इसको लागू भी करा दिया, अपने सिस्टम में सॉफ्टवेयर में फीड करा दिया। अगली बार से एक दो दिन भी पेंशन जो लेट होती है वो भी नहीं होगी सर। वैसे जनरली हमने जो है हमारे यहाँ लेट की कोई स्थिति है नहीं सर।
तो सवाल यही है कि ये जिम्मेदारी किसकी है और किसके ऊपर आरोप लग रहे हैं, ये साफ तौर पर समझ आ गया है। तो आज यही जानने की हम कोशिश करेंगे इस समस्या का निदान क्या होगा, क्या आगे कदम उठाए जा सकते हैं। अरविंद मोहन अर्थशास्त्री हमारे साथ जुड़ गए हैं, अमरनाथ यादव प्रेसिडेंट है रिटायर्ड पेंशनर्स एसोसिएशन के, ये भी हमारे साथ जुड़ गए हैं। सीधे इनका रुख करते हैं। और अरविंद मोहन जी, सबसे पहले सवाल आपसे यही है, मार्च क्लोजिंग का वक्त है सर, आधा महीना लगभग बीत चुका है, क्या लगता है आपको जो ये स्थिति सामने आई है इसका उपाय क्या होगा, क्या कुछ कदम उठाए जा सकते हैं आपके हिसाब से?
मैंने अभी आपका सुना नहीं एग्जैक्टली क्या प्रॉब्लम थी, उसको अगर रिपीट कर दें तो मैं बेहतर रिस्पॉन्ड कर पाऊँगा।
सर, पेंशनर्स लाचार हैं, मैसेज का इंतजार है, जो सैलरी का पैसा कटता है, जो पेंशन के अकाउंट में जाता है, वो पहुँच नहीं पाया है और बहुत सारी आर्थिक दिक्कतें सामने आ गई हैं, क्योंकि जैसा आप जानते हैं पेंशनर्स का जो रूल होता है, जो पैसा उन्हें मिलता है कहां से कटता है और कहां जाता है, लेकिन यहां पर पैसा कट ही नहीं रहा है।
और क्लोजिंग वक्त में पेंशन रोक दी गई है।
हाँ, ये बहुत सीरियस इशू है। 2004 से सरकार ने नई पेंशन योजना लागू कर दी और आज तक भी ज़्यादातर विभागों में किसी भी स्तर के अधिकारी कर्मचारी के लिए ज़्यादातर विभागों में पेंशन कटना नहीं शुरू हुई है। तो ये अपने आप में एक बड़ी भारी समस्या है। जैसा कि ऑलरेडी एजिटेशन भी चल रहा है, पहले तो यही समस्या है कि ये नई पेंशन स्कीम कितनी उपयोगी है या क्या कोई बेहतर ऑल्टरनेटिव है, तो एक अलग इशू है।
हम्म हम्म।
लेकिन जो भी स्कीम इंप्लीमेंटेड है हम उसको भी अगर ठीक से इंप्लीमेंट नहीं कर पा रहे हैं तो बहुत सीरियस मैटर, इसको इमीडिएटली एड्रेस किया जाना चाहिए। क्योंकि अगर आज की तारीख में मान लीजिए 2004 से अब तक हम 2019 में 15 साल हो रहे हैं, इस बीच का अगर पेंशन सरकार दे भी देगी तो जो कर्मचारियों का इंटरेस्ट का नुकसान होगा उसकी कैसे भरपाई होने जा रही है, क्योंकि उसी इंटरेस्ट पे कर्मचारी की, अधिकारी की पूरी भविष्य की सोशल सिक्योरिटी आधारित है। तो सरकार को ये सोचना पड़ेगा कि 15 साल का अगर इंटरेस्ट का लॉस सरकार की वजह से हुआ है तो बेयर कौन करेगा इसको, वो कर्मचारी को क्यों इसका नुकसान होना चाहिए।
हम्म। बिल्कुल। आ, सर, ट्रेजरी की सीधे तौर पर ज़िम्मेदारी सामने आई है। ये पूरा जो दिक्कत है, पूरी जो समस्या है वो ट्रेजरी की है, तो क्या उन पर एक्शन हो सकता है? क्या कदम उठा सकते हैं जिनकी पेंशन रुकी हुई है?
तो देखिए देखिए आज की तारीख में हमारा सारा कंप्यूटराइज्ड नेटवर्क है, ट्रेजरी का पूरा सिस्टम कंप्यूटराइज्ड है। तो ये कहना कि किसी लोकल ट्रेजरी की प्रॉब्लम है, ये मेरे लिए मानना बहुत मुश्किल है। ये ज़िम्मेदारी पूरी की सबकी है, सरकार की हर स्तर पर ज़िम्मेदारी है। अगर लाखों लाख कर्मचारी इसमें इन्वॉल्व, हम एक दो कर्मचारी की बात नहीं कर सकते। कहीं पर आइसोलेटेड प्रॉब्लम होती तो ये माना जा सकता था कि कहीं कोई स्पेसिफिक इंडिविजुअल प्रॉब्लम हो सकती है।
हम्म
ये सिस्टम का चैलेंज है, हमने इसको प्रॉपरली एड्रेस करने की कोशिश नहीं की है नीचे से लेके सबसे ऊपर स्तर पर। मुझे लगता है बहुत सीरियस मैटर और तुरंत एड्रेस होना चाहिए।
हम्म बिल्कुल। अमरनाथ यादव हमारे साथ मौजूद हैं। सर, दिक्कतें क्या है, सबसे पहले तो आप ये बताइए।
हाँ। हेलो।
जी अमरनाथ जी, बताइए क्या दिक्कतें हैं, कैसे पेंशन रुकी?
जी।
क्योंकि एक दो नहीं, पांच से पांच हजार लोग हैं, पांच हजार चौंतीस।
देखिए, 28 फरवरी को हमने प्रदेश की कार्यकारिणी की बैठक बुलाई थी, उसमें जानने की कोशिश किया तो जो जानकारी आई, जो काम पहले करना चाहिए ट्रेजरी को, सीटीओज को, कि हर महीने कितना उनका टैक्स बन रहा है, उस महीने तीन महीने चार महीने पहले से काटना शुरू कर दें, वो काम हुआ नहीं। 20 फरवरी तक उन्होंने डेट दिया कि अपने जो बचत वगैरह है उसका विवरण दे दीजिए। तो 20 फरवरी के बाद मान लीजिए उसकी जो है एक महीने में सारा काटा नहीं जा सकता, तो पहले से अगर नहीं काटा गया तो सारा लोड फरवरी के महीने में आने लगा, तो उससे पेंशन लेट हुई। अभी मैंने मुजफ्फरनगर से बात किया, वहाँ सात दिन से पाँच दिन लेट से पेंशन लोगों के खाते में भेजी गई है। तो हम पेंशन सलाहकार समिति के भी सदस्य वहाँ भी हमने रखा कि ये सब जो है पहले ही क्यों नहीं सॉफ्टवेयर में सारी व्यवस्था कर लिया जाए। पता है कितना हमको मिलता है, छः महीने में डीए बढ़ता है, उसका लेखा जोखा तैयार करके सीटीओ सारे के खाते से जो इनकम टैक्स कटनी वो काट दें और उनको समय से पैसा दे दें। दूसरी सबसे बड़ी समस्या है जो अशक्त पेंशनर हैं, जो अपने बेड पर पड़े हुए हैं, उन बीमार हैं, उनके लिए ये आदेश है, शासनादेश है कि वो ट्रेजरी का आदमी जा करके सूचना मिलने पर उनका लाइफ सर्टिफिकेट लाएगा और उनको पेंशन खाते में भेजा। मेरी जानकारी के अनुसार छः छः महीने तक लोगों को पेंशन खाते में नहीं जाती, लाइफ सर्टिफिकेट के नाते। एक डिजिटल व्यवस्था की गई है, डिजिटल सिग्नेचर कर दें तो उनको लाइव मान लिया जाएगा, लेकिन पहली बार तो उसको ट्रेजरी में जाना पड़ेगा रजिस्ट्रेशन कराने के लिए, वो बीमार पड़ा हुआ है। तो इन सब चीज़ों पे सरकार अनदेखी करती है और मजबूर होकर के मैं तो राज्य कर्मचारियों का बड़ा संगठन चलाता था, रिटायर के बाद इस फील्ड में इसीलिए आया, मुझे अनुभव हुआ कि चौंतीस हज़ार तो लखनऊ में पेंशनर हैं, तो इनके दुख दर्द कार्यरत कर्मचारियों से कहीं कम नहीं ज़्यादा है, तो इस पर सरकार को ध्यान देना चाहिए। और इसके साथ साथ जो चिकित्सीय व्यवस्था है, अब एक आदेश सरकार ने कर दिया है कि पाँच परसेंट हम पीजीआई के भी इलाज पर जो खर्चा आएगा हम काट लेंगे, कटौती करके तब पेमेंट करेंगे। पीजीआई के रेट पर अगर प्राइवेट में चिकित्सा इलाज कराने पर उसी रेट पर पैसा दिया जाता है लोगों को, तो पीजीआई में फिर कटौती क्या तुक है? मैंने कहने का मतलब अनेकों प्रकार की ऐसी समस्याएँ हैं जो इन वरिष्ठ जनों के प्रति सरकार सरकार उदासीन रहती है। इस समय जो है चुनाव का समय है, इसलिए बहुत कुछ हम किसी पर टिप्पणी नहीं करना चाहते, पर सरकार सरकार से आग्रह करना चाहते हैं कि समय रहते इन सब पर ध्यान देना चाहिए।
हम्म। अमरनाथ जी, एक एक मेरा सवाल है, जब हर महीने पैसे कटते थे तो क्या आपने कभी जानने की कोशिश की कि पैसे वाकई कट रहे हैं?
जी हाँ,
कोई रिसिप्ट वगैरह या ट्रेजरी के अधिकारी जो इसकी पूरी ज़िम्मेदारी लेते हैं उनसे कोई बातचीत हुई?
देखिए दो एस्पेक्ट हैं यहाँ। अभी हमारे पहले शायद अर्थशास्त्री महोदय से बात कर रहे था, तो एक तो बात आ रही थी एनपीएस में, तो एनपीएस की जो कटौती होती है वो पीएफआरडीए उसका लेखा जोखा देता है, उसकी जानकारी सबको अपने उसमें मैसेज आ जाता है।
हम्म।
एक होता है जो हमारे पेंशन से इनकम टैक्स काटा जाएगा, तो हम जो निचले तबके के लोग हैं जनरली उनको फरवरी और जनवरी में उनके टैक्स कटते हैं। जो बड़े लेवल के अधिकारी हैं क्लास टू एंड एबव, उनके जो है पाँच छः महीने कटौती या हर महीने कटौती को वो अपना देते हैं, तीन हज़ार हर महीने हमारा काटा जाए, तो वो अपना हिसाब मतलब देखते हैं, रखते हैं और रखना चाहिए सबको। लेकिन हम जो बात अभी जो इसके पहले बात हो रही थी, अगर एनपीएस की बात है तो एनपीएस तो सब जानते हैं कि बोगस स्कीम है, ब्याज का ब्याज तो मिलती नहीं उसमें, शेयर मार्केट में पैसा लगना है। यहाँ तक कि एनपीएस के अंतर्गत अगर खाता धारक हैं, अभी जो पुलवामा वाला हमारे सीआरपीएफ के जवानों का हताहत हुए हैं, शहीद हुए हैं, उनके अगर पारिवारिक पेंशन दिया जाएगा तो टीयर वन खाते में अगर 10 लाख रुपया जमा है तो जब्त कर लिया जाएगा। तो एनपीएस का जो कटौती है उसका तो लेखा जोखा कर्मचारी के लिए संभव रखेगा, लेकिन जो फॉर इनकम टैक्स जो कटौती होगी उसको तो ट्रेजरी को वहाँ काट के भेज देना है, स्टेटमेंट उस पेंशनर को दे देना है।
हम्म। यानी ट्रेजरी ने आपकी जो कटौती होती है पेंशन की वो नहीं भेजी, जो पेंशन की कटौती होती थी वो ट्रेजरी ने नहीं भेजी।
अब जब वो पेंशनर वो इनकम टैक्स का रिटर्न भरेगा तो डाल, हाँ जी नहीं, ट्रेजरी स्टेटमेंट देती है, उसमें कटौती का सब देते हैं और उसके आधार पर हमको रिटर्न भरना होता है। हाँ
आपको स्टेटमेंट मिला सर?
हाँ, हमने खुद लखनऊ ट्रेजरी में जाके निकलवा के लाए,
ठीक है, अगर ये स्टेटमेंट मिला है, स्टेटमेंट मिला है उसके बावजूद भी जो पेंशनर्स हैं वो परेशान हो रहा है।
दिया नहीं लेकिन जाना पड़ा मुझे। हाँ।
अरविंद मोहन जी, जब जो ट्रेजरी है उसने भेजा है और जैसा अमरनाथ यादव जी बता बता रहे हैं, आपको क्या लगता है कि गलती कहां हुई होगी, लूपहोल कहां होगा?
देखिए, कहीं ना कहीं सिस्टम का चैलेंज है, जो बात मैं पहले भी कह रहा था, पिछले साल तक ज्यादातर कर्मचारियों और अधिकारियों का एनपीएस की जो कटौती उनकी महीने माहवार होनी चाहिए थी 2004-5 से लेके अब तक, वो कटौती नहीं की गई थी।
हम्म
इधर कुछ आ, कुछ समय से उस पर विशेष रूप से ध्यान दिया जा रहा है। ऐसा संभव है जो हमारे दूसरे पैनलिस्ट ने बेहतर बता पाएंगे कि क्या ज्यादातर कर्मचारियों को, अधिकारियों को ये पेंशन स्कीम में कटौती होने लगी है। जो बात वो उठा रहे थे कि एनपीएस क्या उचित स्कीम है, ये तो एक मसला है, लेकिन हम जैसी भी स्कीम इंप्लीमेंट कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं मार्केट ड्रिवन है, चाहे वो शेयर बाजार में इन्वेस्ट हो रही है, कहीं पर भी कोई कंपनी उसको निवेश करने जा रही है, तो कर्मचारी को उसका लाभ तभी मिल पाएगा अगर उसमें कोई लाभ है तो।
हम्म
उसका लाभ तभी मिल पाएगा जब उसको समय से कटौती कर ली जाए। अगर 10 साल तक कर्मचारी ने काम किया, ऐसे बहुत से लोग मुझे दिखाई पड़ रहे हैं जो 10-10, 12-12 साल से नौकरी कर रहे हैं, उनके पहले 10 साल 11 साल कोई कटौती नहीं की, अब एक साथ कटौती कर दी गई, तो जो 10 साल का उनका लाभ हो सकता था मार्केट इत्यादि से, वो लाभ से वो पूरी तरह वंचित रह गए। तो अब अगर मान लीजिए कि एवरेज कर्मचारी 30 वर्ष नौकरी करेगा, जिसमें से 10 वर्ष का उसको इस तरीके का लाभ ही नहीं मिलने वाला है, सिर्फ 20 वर्ष का लाभ मिलेगा, तो कर्मचारी का जो कमिटेड लाभ होना था या कमिटेड लाभ छोड़ दी, सोशल सिक्योरिटी मिलनी थी उसको, वो सोशल सिक्योरिटी हम उसे डिनाई कर रहे हैं। ये एक बहुत सीरियस मसला है। मुझे लगता है ये एक पॉलिटिकल लेवल पर भी इस पर निर्णय लेना होगा कि क्या हम कर्मचारियों का इंटरेस्ट ऐसी परिस्थिति में प्रोटेक्ट कर सकते हैं। दूसरी दूसरा इशू जो दूसरे पैनलिस्ट उठा रहे हैं कि क्या एनपीएस ही बेस्ट ऑप्शन है, जो नई न्यू पेंशन स्कीम है, क्या बेस्ट ऑप्शन है? क्योंकि ये भी बात आ रही है कि ज्यादातर जहां पर भी निवेश किया गया, जिन जो कंपनी से उसको हैंडल कर रही हैं, अभी तक कर्मचारियों को इसमें किसी तरीके का लाभ नहीं मिला है। कम से कम कर्मचारी इस बात से कन्विंस हैं कि उनके लिए बेस्ट स्कीम नहीं है। क्या बेहतर ऑप्शंस हो सकते हैं? मेरा मानना है बिल्कुल बेहतर ऑप्शन हो सकते हैं। हम्म।
हम्म बेहतर ऑप्शन हो सकते हैं, लेकिन दिक्कतें अभी भी हैं। और मैं यही बात जो अरविंद जी आप बता रहे हैं वो अमरनाथ जी से मैं जानने की कोशिश करूंगा। क्या बहुत सारे पेंशनर्स ऐसे हैं जिनके पैसे कट रहे थे?
अमरनाथ जी?
जी जी। तो ये देखिए, दो दोनों विषय को अलग अलग है ये।
जी जी।
एक तो जो ओल्ड पेंशनर है, मैंने एक एक चार के पहले की नियुक्त हैं और वो रिटायर हो गए, पेंशन पा रहे हैं, उनका मैटर है, उनके इनकम टैक्स से कटौती होना, समय से उनको भुगतान होना, लाइफ सर्टिफिकेट समय से सरकार के पास जाना, अगर अशक्त हैं तो ट्रेजरी के आदमी जाके लावें, एक मैटर ये हुआ। दूसरा जिस पर भी बात कर रहे थे एनपीएस के लिए दूसरे हमारे सहयोगी, उसमें यह है कि एनपीएस की जो कटौती है ये सही है कि शुरू में पीएफआरडीए एक तदर्थ व्यवस्था थी, उसको बाद में 2013 में भारत सरकार ने उसको कानून को रूप दे दिया, लेकिन 2008 में उत्तर प्रदेश सरकार ने एक टेम्परेरी स्कीम बना करके, टेम्परेरी पेंशन डायरेक्टर की व्यवस्था दे करके कटौती शुरू किया। और शिक्षकों का जहाँ तक पर शिक्षकों की कटौती पिछले वर्ष से शुरू हुई है, इसके पहले होती ही नहीं थी। तो ये उनका कहना बिल्कुल सही है कि इस अवधि में कहाँ से पैसा बढ़-, बढ़ोतरी कहाँ से होगी उनकी, जब सर्विस के एक बटा तीन पीरियड बिना बढ़ोतरी के चला गया। पर इधर जो है उत्तर प्रदेश सरकार ने एक शासनादेश जारी किया है, उन्होंने कहा है कि हम जी जो जीपीएफ की ब्याज दर है उतने पे जो भर, नुकसान हुआ उसकी भरपाई हम करेंगे। लेकिन यहाँ इसका प्रश्न नहीं है। प्रश्न ये है कि जैसे 30 साल की सेवा के बाद मान लीजिए हम रिटायर हुए, रिटायर के बाद अगर मूल वेतन से कोई इसका रिश्ता नहीं है, एनपीएस में जो पेंशन दी जाएगी उसका मूल वेतन से कोई रिश्ता नहीं है।
हम्म बिल्कुल।
जो फंड हमारा बना जो बढ़ करके मान लीजिए 1 करोड़ बना तो 60 लाख तो भुगतान कर देंगे, 40 लाख किसी स्कीम में जाकर के पेंशनरी स्कीम बैंक का एलआईसी का हमको एन्युटी खरीदनी होगी। उस एन्युटी के अगेंस्ट अगर 2009 में 12,000 मान लीजिए मिल रहा था पर महीने, तो अगर हम मान लीजिए 9 के बाद हम 20 साल जिंदा रहे तो 20 साल तक वही जो 12,000 रुपया है वही मिलेगा।
हम्म
हर 6 महीने में जो बाजार की जो मूल सूचकांक बढ़ता है उसके आधार पर जो डियरनेस माने राहत दी जाती है वो नहीं दिया जाएगा। परिणाम क्या होगा कि 5-6 साल के बाद पेंशन डेढ़ी दुगनी हो जाती है due to DA, due to DR, और अब वो नए एनपीएस में वही परमानेंट रहेगा जो वो आ जाएगा एक बार। तो ऐसी स्थिति में जो अभी हमने थोड़ी देर पहले कहा, हमारे जो आरपीएफ सीआरपीएफ के जवान गए हैं वो पारिवारिक पेंशन का विकल्प देंगे तो अगर उनके खाते में 2004 से भारत सरकार में पैसा कटा है, हमारे स्टेट में गड़बड़ी हुई है, नहीं भारत सरकार में पैसा कटा है, तो उनको मान लें 4 से लेकर के अब तक मान लीजिए 10 लाख रुपए टीयर वन खाते में जमा है, वो पैसा उनके परिवार को नहीं दिया जाएगा, सरकार जब्त कर लेगी तब पारिवारिक पेंशन देगी। ये बिल्कुल आफ्टर डेथ उसके रिकवरी की जा रही अनह्यूमन कार्य है। इसको सरकार को तत्काल, मतलब एनपीएस को पेंशन स्कीम ना कहिए, स्वनियोजित धन वापसी योजना है, इसको तत्काल सर, सरकार को समाप्त करना चाहिए। पूरा देश इसके खिलाफ खड़ा हुआ है और निकट भविष्य में आप देखिए कि 1-2 साल के बाद पूरे सिस्टम को एम्प्लाई बंद करेगा, तब एनपीएस ये बंद करेंगे। ये है हमारा कहना इसमें।
बिल्कुल सर, मैं एनपीएस की एक बात आपको यह भी बताता हूँ कि उसके आगे एक ट्रस्ट लिखा होता है।
जी
अरविंद मोहन जी, ये ट्रस्ट तो मुझे कहीं दिखाई नहीं अमरनाथ जी की बातों में।
जब ये ट्रस्ट ही नहीं रहेगा पेंशनर्स को, उन्हें ये डर है कि उनके पैसे कट जाएँगे और ये पैसे वापस लिए जा रहे हैं। क्या आप एक अर्थशास्त्री के तौर पर देखते हैं, क्योंकि कई सारे पेंशनर्स ऐसे हैं जो रिकवरी से भी जूझ रहे हैं?
आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि इसमें ट्रस्ट जैसी कोई चीज नहीं है। और देखिए, ये सोशल सिक्योरिटी इंटरवेंशन है, सरकार को ये इवैल्यूएट करना पड़ेगा कि हम जो नई योजना लेके आ रहे हैं उसमें क्या कर्मचारी का जो बेसिक इंटरेस्ट है हम प्रोटेक्ट कर पाएँगे।
हम्म
अभी तो हम बात कर रहे थे कि 30 वर्ष बाद सपोज एक एवरेज एम्प्लॉय हमारा रिटायर होता है, तो हम क्या उसको उस तरीके की सोशल सिक्योरिटी दे पाएँगे जिससे वो एक रिस्पेक्टफुल लाइफ लीड कर सके, जिस तरीके की लाइफ वो कल तक लीड कर रहा था लगभग वैसी लाइफ क्या वो कल लीड कर पाएगा? क्या हम ये सोशल सिक्योरिटी अपने कर्मचारियों के लिए सुनिश्चित कर पा रहे हैं? तो एक इशू था। जो बात दूसरे पैनलिस्ट उठा रहे हैं कि सीआरपीएफ जवानों के साथ जो घटना हुई उसके बाद ये ज्यादातर इनमें से खासतौर पे जो यंग स्टाफ है हमारा, ये ज्यादातर ऐसे थे जो न्यू पेंशन स्कीम के हिस्सा है। न्यू पेंशन स्कीम के तहत अगर इस तरीके की समस्या है कि उसने अगर 10 लाख रुपए जमा किए और ये सरकार जब्त कर लेगी और उसको 10 लाख रुपए पे ऑब्वियसली ना के बराबर पेंशन मिलने वाली है, जिससे परिवार का गुजारा भी नहीं हो पाएगा, मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं हम जिस तरीके का इवोल्यूशन आप 2001 से देख रहे हैं हिंदुस्तान में, हम तरह तरह के सेगमेंट को सोशल सिक्योरिटी देने की कोशिश कर रहे हैं। ओल्ड एज के लिए पेंशन दे रहे हैं, विधवा के लिए पेंशन दे रहे हैं। पूरे समाज में हिंदुस्तान की बहुत बड़ी कमी रही है आजादी के बाद से, हम अपने देश के आम नागरिक को सोशल सिक्योरिटी नहीं दे पाए। हम कोशिश कर रहे हैं, चाहे प्रदेश सरकार हो चाहे केंद्र सरकार हो, सभी की कोशिश रही है कि हर सेगमेंट में हम किसी तरीके की सोशल सिक्योरिटी दे पाए, लेकिन कर्मचारियों के लिए जो एग्जिस्टिंग सोशल सिक्योरिटी थी हमने उसको कम कर दी। तो जो गवर्नमेंट का नॉन एम्प्लॉय है, आ, समाज के दूसरे सेगमेंट जिनके लिए हमें सोशल सिक्योरिटी करनी चाहिए, लेकिन वो सरकार की उस तरह की डायरेक्ट जिम्मेदारी नहीं थी, उसके लिए तो हम सोशल सिक्योरिटी के लिए नए नए स्कीम्स लेके आ रहे हैं। लेकिन कर्मचारी अधिकारी जो सरकार का हिस्सा है और वो पूरी तरीके से सरकार पर ही डिपेंडेंट है, वो कोई और व्यापार नहीं करता है, ऐसे व्यक्ति के लिए सोशल सिक्योरिटी को हम शिथिल करते जा रहे हैं और जो स्कीम लेके आए हैं ये निश्चित तौर पर मोस्ट अप्रोप्रिएट स्कीम नहीं है। इसमें रीथिंक की जरूरत है और नए सिरे से हमें बिल्कुल ऑप्शंस हैं, लगभग उसी लागत पे जो सरकार आज खर्च कर रही है, लगभग उसी लागत पे हम निश्चित तौर पर बेहतर सिक्योरिटी अपने कर्मचारियों अधिकारियों को दे सकते हैं। रिटायरमेंट के बाद हमें कोशिश करनी चाहिए इसके लिए।
बिल्कुल ये कोशिश करनी चाहिए, लेकिन पेंशनर्स क्या सोचते हैं, किस तरह की सिक्योरिटी उन्हें चाहिए, ये भी हम जानते हैं। अमरनाथ जी, आपसे क्या लगता है आपको जो बदलाव होने चाहिए? आप कह रहे हैं बदलाव की मांग कर रहे हैं, लेकिन क्या वो बदलाव होने चाहिए?
मैं तो सिर्फ ये कहना चाहता हूँ, माननीय अरमोहन अरविंद मोहन साहब बड़े अर्थशास्त्री हैं, वो हमारी बात को बेहतर समझते होंगे कि जो एनपीएस इन्होंने चालू किया है, आज की तारीख में जो ओल्ड पेंशनर उनको पेंशन भी दे रहे हैं और नए लोगों को जो है दस परसेंट अपना जो चौदह परसेंट सरकार ने कर दिया, आप चौदह परसेंट शेयर जमा करेंगे।
जी।
इस समय सरकार बचत में कहाँ है? सरकार तो इस समय हानि में है और वो पैसा अगर एनपीएस खत्म कर दें तो लाखों करोड़ रुपए जो कम से कम उत्तर प्रदेश सरकार में ही एक लाख करोड़ के आसपास अब तक पैसा हो गया, उस पैसे को तमाम स्कीमों में लगाया जा सकता है। दूसरी चीज़, सत्रह नवंबर सत्रह नवंबर उन्नीस सौ बयासी में फुल बेंच की सुप्रीम कोर्ट का फैसला है डीएस नकारा के मामले में, उसमें यह कहा गया है पेंशन कोई ग्रेचुटी नहीं है, कोई किसी की कृपा नहीं है, कि भीख नहीं है। यह है कर्मचारी के जो लंबित वेतन है, माने सेवा काल में हमको जो वेतन कम दिया गया है, ये मानते हुए कि इनको भविष्य में पेंशन भी देनी होगी, लिहाजा वेतन निर्धारण थोड़ा सा कम किया जाता है। हर वेतन आयोगों में ये व्यवस्था रहती है। तो वो लंबित वेतन डेफर्ड पे है, डेफर्ड पे को रोकना एक तरह से हमारे वेतन को रोकना है। इसको सोशल सिक्योरिटी भी होगी और सरकार के प्रति अगर हमारी 35 साल जो जीवन का सबसे अमूल्य पीरियड होता है वो सरकार के कामों में अगर लगाया है तो सरकार की भी जिम्मेदारी बनती है कि राजा महाराजा के टाइम पर भी पेंशन व्यवस्था 40 परसेंट उन्नीस सौ चालीस, उन्नीस सौ इक्कीस में थी, जिसको 1935 में के अंग्रेजों ने उसको नियमित किया था, और उस पेंशन व्यवस्था के उन्होंने एक झटके में खत्म कर दिया। ये बहुत ही गलत काम है। एनपीएस को खत्म करके सोशल सिक्योरिटी के साथ साथ उसमें लिखा हुआ है कि किसी कर्मचारी को जो कार्यरत रहते हुए जो जीवन यापन का स्तर था उस स्तर तक के पेंशन दिया जाए, तभी तो 50 परसेंट वेतन का रखा गया है। तो हमारा ये कहना है कि सोशल सिक्योरिटी भी और सीनियर सिटीजन को भी जिंदा रहने का हक है, और अब वो किसी का, काम के काबिल नहीं है तो उनको पेंशन पुरानी जो व्यवस्था है वही लागू होना चाहिए।
पुरानी जो व्यवस्था है उसको फिर से लागू करना चाहिए।
जी।
लेकिन अरविंद जी, जब बदलाव हुआ है, जो बदलाव हमने देखे हैं और जो ट्रेजरी की खामी दिख रही है, क्या आपको लगता है इसके लिए जो बदलाव अमरनाथ जी ने बताए क्या वो लागू हो सकते हैं, उसके पीछे क्या हो सकता है?
लागू होना चाहिए। जी। हाँ। जी।
और खासकर ट्रेजरी की जिम्मेदारी, अब जो ट्रेजरी ने की है हरकत या जिम्मेदारी किसकी अभी तक हम साफ तौर पर नहीं समझ पा रहे हैं। क्या आपको लगता है ट्रेजरी को भी कदम उठाने चाहिए, जो पेंशनर्स परेशान हैं उन्हें समझाना चाहिए, भरोसा देना चाहिए?
देखिए, हमसे पूछ रहे हैं।
देखिए, दो चीजें हैं इसमें। जैसे ओल्ड पेंशन वाली स्कीम है, अगर टाइमली अप्रोप्रिएट कहीं पे देखिए, अगर कहीं पर दिक्कत आ रही है, खासतौर पे ओल्ड पेंशनर्स को, उनको किसी वजह से पेंशन नहीं मिली या उनका जो
नहीं, आप नहीं, मैं अरविंद जी से पूछ रहा हूं।
लाइव होने का सर्टिफिकेट ट्रेजरी तक नहीं पहुँचा। ये इंटरवेंशन हैं जो ट्रेजरी को करने होंगे। लेकिन जहाँ तक न्यू पेंशन स्कीम का सवाल है, ये जो इश्यूज हैं ये ट्रेजरी के बियॉन्ड है, ये ट्रेजरी की कैपेसिटी नहीं है, ये सरकार के लेवल पर निर्णय होगा, ये ट्रेजरी के लेवल पर निर्णय नहीं हो पाएगा। और सरकार को इसमें कई चीजें सोचनी पड़ेंगी। पहली चीज ये है कि हमने आम कर्मचारी की न्यू पेंशन स्कीम के तहत पेंशन उसका 10 परसेंट का कंट्रीब्यूशन और सरकार का जो अब तक 10 परसेंट था बढ़ा के 14 परसेंट कर दिया, ये 24 परसेंट उसकी सैलरी का कंट्रीब्यूशन सालाना हर महीने उसके अकाउंट में चला गया, कर्मचारी के अकाउंट में चला गया। ये पैसा अब हमने कुछ प्राइवेट फंड्स डेजिग्नेट किए, ये सब प्राइवेट पार्टीज हैं, प्राइवेट फंड्स डेजिग्नेट किए, ये पैसा वहाँ जाकर के निवेश होगा।
बिल्कुल
कर्मचारी का इस पे कोई नियंत्रण नहीं है, उसके पास ये ऑप्शन नहीं है कि नॉन प्राइवेट पार्टी से बहुत से कर्मचारी है उससे हो सकते हैं जो मार्केट की जो वैगरीज है, जो खतरे हैं मार्केट के साथ जुड़े हुए, स्टॉक मार्केट के साथ जुड़े हुए, उससे वो अलग रहना चाहता है।
बिल्कुल सर, और
वो हो सकता है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट करना चाहे, मनी फंड्स में इन्वेस्ट करना है, बहुत से दूसरे ऑप्शंस हो सकते हैं उसके पास।
बिल्कुल, और ये ये बहुत बड़ी वजह है अरविंद जी जो शायद परेशानी खड़ी कर रही है। हालाँकि अब आ, मेरे पास समय भी नहीं है और मैं जाऊँगा, आप बहुत संक्षेप में खत्म करें सर, आखिरी बात बोले अपनी।
हाँ
अरविंद जी।
हाँ जी।
सर, आखिरी बात रख दें, बस हम क्लोज करेंगे इसके बाद।
हाँ जी, मुझसे कुछ कह रहे थे आप?
जी, क्या लगता है आखिरी समाधान?
देखिए, सबसे मतलब इस पे निश्चित इमीडिएटली सरकार को कम से कम एक एडवाइजरी या एक कोई कमेटी बैठा करके इस बारे में निर्णय लेना चाहिए कि क्या हम इस न्यू पेंशन स्कीम को बेहतर कर सकते हैं, या आम कर्मचारी का कैसे इंटरेस्ट प्रोटेक्ट कर सकते हैं, और अगर इनको प्राइवेट कंपनीज को हाँ।
ठीक, बिल्कुल, ये ही एडवाइजरी अगर जारी होगी या एडवाइजरी बनती है उसके बाद ही स्थिति साफ हो पाएगी। और पेंशनर्स की समस्या, माफी चाहूँगा सर, समय बिल्कुल नहीं है मेरे पास। बहुत शुक्रिया आप दोनों का अपनी अपनी बात रखने के लिए। जो पेंशनर्स की समस्याएँ हैं वो आपने सुन ली हैं, समाधान भी सुन लिए हैं, लेकिन अब देखना होगा कदम आगे क्या कुछ उठाए जाते हैं।